हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ IAS Hindi channel पर, जहां पर आज आप CSAT की दूसरी क्लास में हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अगर नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से जल्दी इस क्लास में जुड़ जाइए, क्योंकि आज होने वाली है बहुत ही महत्वपूर्ण बातें और बहुत सारे आपके क्वेश्चन और बहुत सारा बेसिक, उसके बाद प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन। तो देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और सबसे पहले मैं जान लूँ कि आप लोगों ने शेयर किया कि नहीं, जरा आपके चैट देख लेता हूँ। बहुत सारे दोस्त हम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जय हिंद, विभू श्री वास्तवा, श्री I S Surabhi Jain, सबका बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ Hindi चैनल पर, है ना। तो आप लोग जुड़ जाइए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, जहां तक आप कर सकते हैं जल्दी से जल्दी कर दीजिए। इससे क्या होगा कि आप लोग हमारे जितने भी ज़रूरतमंद लोग हैं उनको सबको यहाँ पर एक अच्छी जो स्टडी है, एक अच्छा जो प्लेटफॉर्म है StudyIQ का, उसका यूज करके वो अपना जो एग्ज़ाम है उसको क्वालिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो आपकी जल्दी से जल्दी शेयर करो। Good afternoon, good afternoon Swati Sharma, और गुड इवनिंग शिवम कुमार, और गुड सबका गुड, बहुत बढ़िया गुड, है ना। तो देखो, कल हमने बात करी थी अपने जो CSAT है उसके परिचय के बारे में, उसकी अप्रोच के बारे में, क्या वो आपसे सीख जानना चाहता है, किस तरह के आपसे क्वेश्चन पूछता है। कल इसके इन सब चीज़ों के बारे में हमने बहुत डिटेल से आपसे बात करी थी। आज हम लोग बात करने वाले हैं अपने CSAT के पहले टॉपिक, जिसका नाम है संख्या पद्धति, या फिर ये कह सकते हो कि हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना CSAT मैथ से, क्योंकि ये जो पार्ट है उसमें प्रैक्टिस की ज़्यादा ज़रूरत होगी। अगर हम इसको पहले जल्दी से कंप्लीट कर लेंगे तो इसकी हम प्रैक्टिस भी अच्छे से कर लेंगे। यानी जितने भी क्वेश्चन आपके जितने तरीके के बन सकते थे, सारे क्वेश्चन यहाँ पर मैं लेके उनको कंप्लीट करने की कोशिश करूँगा। और आप लोग हमारे साथ जुड़ के पूरी तरह शिद्दत से लगकर अपना जो पसीना है, अपनी जो तपन है, उसको एक स्टेज पर ले जाना है और वहाँ पर आपको परफॉर्म करके अपना सिलेक्शन लेना है, यानी CSAT आपको क्वालिफाई करना है। तो पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूँ मैथ, और मैथ के बाद फिर हम लोग बात करेंगे रीजनिंग की, रीजनिंग के बाद फिर डाटा इंटरप्रिटेशन, उसके बाद लास्ट में हम लोग सीखेंगे अपनी कंप्रिहेंशन की क्लासेस। ठीक है, तो ये एक स्ट्रक्चर होगा अपनी पढ़ाई का। तो जल्दी से जल्दी आप लोग जरा शेयर कर दो ताकि ये सेशन और अच्छा चले। बहुत लोग इसको वेट कर रहे थे। तो ये है हमारा CSAT का टॉपिक। कौन कौन से टॉपिक हम यहाँ पर सीखेंगे, तो यहाँ पर हम लोग सीखेंगे संख्या पद्धति के क्वेश्चन, और संख्या पद्धति के अंतर्गत हम क्या-क्या जानने वाले हैं या क्या-क्या चीज़ें सीखने वाले हैं। तो संख्या पद्धति के अंदर हम लोग जानेंगे संख्याओं के बारे में, कौन-कौन सी तरह की संख्याएं होती हैं, विभाजिता का नियम, शेषफल प्रमेय, इकाई का अंक, दहाई का अंक, भिन्न की संख्याएं, शून्य से के स्थान पर अंत में शून्य कैसे आएगा, इस तरह के क्वेश्चन आपके यहाँ बने हैं, तो उस तरह के भी क्वेश्चन, मिश्रित भाषा आधारित क्वेश्चन, सीरीज के question, HCF LCM, search and indices, ये पार्ट आपका थोड़ा सा कम है तो इस पर हम बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देंगे।
तो जल्दी से आप लोग जरा शेयर करो ताकि सेशन और आगे जाए, है ना। तो ये है आपका आज का जो आपका संख्या पद्धति का जो पूरा आपका सिलेबस है वो यहाँ पर हमने आपको दिखा दिया। अब हम लोग चलेंगे, बात करेंगे किसके बारे में, अब हम लोग बात करेंगे संख्याओं के बारे में। ज़्यादातर लोग संख्याओं के बारे में जानते हैं और जो दोस्त हमारे नहीं जानते हैं वो क्या करें, संख्याओं के बारे में जान लें। अच्छा, थैंक यू सर, क्या कह रहे हैं, good afternoon sir, you are great. अच्छा, thank you so much sir ji. Telegram नहीं मिल रहा है, पूजा यादव कह रही हैं, मिल जाएगा बेटा, आज मैं बता दूंगा क्लास के लास्ट में। क्लियर, पूरी क्लास देख के जाइएगा, सब कुछ आपको यहाँ पर मिलने वाला है। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। चलिए अब गुड आफ्टरनून नहीं करते हैं, हो गया गुड आफ्टरनून। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोड। कामयाबी के सफ़र में धूप का भी बड़ा महत्व होता है। कामयाबी के सफ़र में धूप का बड़ा महत्व होता है, क्योंकि छाँव मिलने मिलते ही कदम रुकने लगते हैं, है ना। धूप में जब तुम चल रहे होते हो तो कहीं छाँव देखकर क्या करते हो, रुक जाते हो। तो हमें रुकना नहीं है। अगर हमें कहीं छाँव मिलती है या फिर कहीं पर हमें कुछ ऐसा मिलता है कि ये सफ़र जो है हमारा यहाँ पर थोड़ा रिलैक्स कर सकते हैं, तो हमें रिलैक्स नहीं करना है। और यही होता है CSAT के साथ। लोग इसमें देखते हैं कि इसमें तो केवल क्वालिफाई करना है, यानी उनको लगता है कि ये छाँव है और वैसे ही वहाँ पर रुक जाते हैं। आपको CSAT के लिए भी नहीं रुकना है। जैसे आप बाकी जीएस की तैयारी कर रहे हो, अपने रिटर्न की तैयारी कर रहे हो, प्री मेंस की तैयारी कर रहे हो, उसी तरह से आपको CSAT की भी तैयारी करनी चाहिए, भले इस पर टाइम थोड़ा कम दो, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं और जो जानते हैं। कल हम लोगों ने सीखा था कि संख्याएं या अंक, उनके मतलब संख्याओं या अंकों में किस कितने से लेकर कितने तक अंक आपके आएंगे तो क्या होगा। जैसे जैसे हमने एक बात करी थी यहाँ पर कि एक से लेकर सौ तक कितने अंक हैं, ये एक क्वेश्चन खूब आपसे पूछा गया है और एक नहीं ये कई बार आया है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि एक से लेकर सौ तक कितने अंक हैं, तो इसके बारे में हम लोगों ने कल बात करनी शुरू कर दी थी, है ना। आज भी बात करेंगे, लेकिन इस क्वेश्चन को पहले कर लेते हैं कि एक से लेकर सौ तक कितने अंक होते हैं। हमने कल बेसिक भी बताए थे, आप चाहो तो कैलकुलेट कर सकते हो, है ना। वन से लेकर हंड्रेड तक आप लिख लीजिए और उसको वहां से कैलकुलेट कर लीजिए। कैसे करना हो देखो, एक से लेकर सौ तक कितने अंक हैं यह जानने के लिए हमें जानना पड़ेगा कि एक से लेकर संख्याएं कितनी हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एक से लेकर नौ तक कितनी संख्याएं हैं, तो एक से लेकर नौ तक आपके जो संख्याएं हैं वो हैं आपकी नौ, ठीक। इसके बाद दस से लेकर निन्यानबे तक कितनी संख्याएं हैं, तो दस से लेकर निन्यानबे तक आपकी संख्याएं कितनी होंगी, निन्यानबे माइनस दस और प्लस में वन। ये हमने कल बात आपको बताई थी, ये फॉर एक तरह से रिमाइंडर।
सर ये यहाँ से CSAT कंप्लीट हो जाएगा? बिल्कुल। देखो अभी हम लोग बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन कर रहे हैं और इसी बेसिक क्वेश्चन से आपको एक क्वेश्चन मिल जाता है। हर साल जो CSAT है वो इस तरह के क्वेश्चनों को जरूर पूछता है, है ना। तो यानी प्लस वन कर दिया तो कितना आ गया, देखो जरा, यानी 99 माइनस टेन इज और प्लस वन कर दिया तो कितना हो गया, ये 89 और 89 प्लस वन हो गया आपका 90, ठीक है। अब यहां से यहां तक कितने अंक थे, दो अंक थे। इसके बाद नंबर आता है हंड्रेड का, तो हंड्रेड से आगे कोई अंक है नहीं, तो इसीलिए इसमें संख्या कितनी है, वन ही है, यानी यहां पर संख्या कितनी। लेकिन अब ये तो हो गई संख्याएं, अब इसके बाद इसके अंक निकालने हैं। तो यहां पर देखो, यहां पर एक यानी एक यानी सिंगल डिजिट नंबर है, यहां पर एक डिजिट नंबर है, एक अंक की संख्याएं हैं, तो हम इसको एक से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो नौ मिल जाती है, यानी नौ अंक यहां तक हैं। एक से लेकर नौ तक में कितने अंक हैं, तो नौ अंक हैं। इसी तरह नब्बे संख्याएं हैं और हर संख्या में दो अंक हैं, तो कितनी हो जाएंगी, गुणा कर देंगे दो से, तो यहाँ पर मिल जाएगा एक सौ अस्सी। और आपके पास सौ में कितनी संख्या है, तो सौ अकेला ही है, तीन अंकों की एक ही संख्या है, और इसमें अगर हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे किसमें, एक में, तो ये बन जाएगा आपका थ्री। अब टोटल अंक या कुल अंक कितने बन गए, इस इस सब के बारे में हमने कल बात करी थी, ठीक है। तो 180 और प्लस में आपका हो जाएगा नाइन और प्लस में आपका थ्री, तो ये जितना आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। कैसे आएगा देखो, नौ तीन बारह, ठीक है, और बारह और एक सौ अस्सी, वन नाइन्टी टू। ये कल हमने क्वेश्चन करवाया भी था, जो लोग कल आए थे वो लोग इसको समझ रहे होंगे। Clear? Thank you sir ji. Number system आ, क्या कह रहा आकांक्षा, ओके। हाँ, हम लोग आज number system ही पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? number system का टॉपिक चल रहा है, और मैं बिल्कुल बेसिक से, चाहे कोई भी हो, चाहे वो मानविकी विषय का हो, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट से पढ़ा हुआ हो, उसको गणित समझ में आनी चाहिए और वो मैं समझा ले जाऊंगा, इस चीज़ की गारंटी है। क्लियर? चलो, ये क्वेश्चन आप लोगों ने कल कर लिया था। अब एक क्वेश्चन हमने होमवर्क में दिया था, जो हमारे दोस्त आए थे वो इसको जानते होंगे, और जो आज जुड़ रहे हैं वो इसको क्या करेंगे, पीछे वाली क्लास देख लेंगे, तो ये वाला क्वेश्चन उनको समझ में आ जाएगा कि कैसे करना था। क्लियर? अब हम क्या करेंगे, देखो ये क्वेश्चन था, हमने कल इसको दिया था कि आप लोग इसको घर पे करेंगे, है ना। हमारे कई सारे दोस्तों ने करके इसका जो मैसेज है वो हमारे मैसेज बॉक्स में भेजा था, है ना। बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों ने इतना अच्छे से किया ये सब चीज़ और आपने भेजा, है ना। तो आज लेकिन उसके उत्तर, जो सही उत्तर है वो क्या होगा वो मैं बता देता हूँ। इस वाले में, इस वाले में एक से लेकर सौ तक यदि प्राकृतिक संख्या एक हजार तक यदि प्राकृतिक संख्याओं को लिखा जाए तो दो कितनी बार आएगा, दो कितनी बार आएगा, ये क्वेश्चन है, कृपया आप लोग ध्यान दें। तो दो कितनी बार आएगा, देखो एक से लेकर सौ तक में दो कितनी बार आता है, तो आता है ये 20 बार। कितनी बार आता है? 20 बार आता है, दो। फिर उसके बाद 101 से लेकर 200 तक कितनी बार आएगा? तो 20 बार तो आएगा ही आएगा, प्लस 20 बार तो आएगा ही आएगा। एक मिनट इसको मिटा दें, 200 नहीं 20 बार आएगा, ठीक है। तो 20 बार तो ये आएगा ही आएगा, प्लस ये 200 वाला एक इसमें और बढ़ जाएगा, तो ये भी हमने कर लिया। इसके बाद नंबर आता है कि 201 से लेकर 300 तक, 201 से लेकर 300 तक, तो यहां पर कितने बन जाएंगे? तो 20 तो रहेंगे रहेंगे, है ना। इसके बाद 201, यानी यहां से देखो 201, 202, 203, 204 और ये 299 तक, 201 से लेकर 299 तक एक दो बढ़ गया है। तो जो दो बढ़ा है वो कितने बढ़े हैं? तो वो बढ़ गए हैं 99, दो बढ़ गए हैं। क्लियर। अब इसके बाद नंबर आता है कि 300 से लेकर 400 के बीच में कितना बनेगा? तो 300 से लेकर 400 तक आपके कितने बनेंगे? तो 20 बनेंगे, 20 दो और लिखे जाएंगे। इसके बाद नंबर आता है फिर ती चार सौ से लेकर 500, यहाँ पर मैं लिखता जाऊंगा, आप लोगों को दिख भी रहा होगा, यानी तीन चार सौ से लेकर 500 तक कितने बनेंगे? तो 500 तक आपके फिर से 20 बनेंगे। क्लियर। 500 से लेकर 600 तक कितने बनेंगे? 600 तक कितने बनेंगे? तो ये भी आपके 20 ही बनेंगे। ठीक है, जय हिंद, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। 600 से लेकर 700 तक दो कितने लिखे जाएंगे? तो ये भी दो बीस ही लिखे जाएंगे। अब 700 से लेकर 800 तक भी 20 ही होंगे, जाहिर सी बात है। और 800 से 900 तक 20 होंगे, और इसके बाद 900 से लेकर 900 से लेकर 1000 तक भी आपके 20 ही होंगे। ठीक है, 20 ही दो होंगे। अब कुल जो टोटल बी, यानी टोटल जो दो हैं वो कितने हो गए? देखो 20, और अगर देखें तो 20 20 कितनी बार लिखा है ये? 10 बार लिखा है। तो 20 गुणे हम अगर 10 कर दें तो कोई दिक्कत है? इसको मैं कहाँ करा दूं? यही करा दूं, दिख रहा है सबको? हाँ दिख रहा होगा, मैं पीछे हो जाऊंगा। तो 20 गुणे अगर मैं 10 कर दूं तो कितना हो जाएगा? 200 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? हो जाएगा। 20 गुणे हमने 10 कर दिया तो 200 आ गया, और एक ये वाला बाकी है तो इसको भी ऐड कर लो, तो 99 प्लस वन कितना हो जाएगा? 100, यानी 200 और प्लस में आपका 100, या फिर 99 प्लस वन ये वाला भी ऐड कर लो तो ये 100। अब कुछ लोग पूछ रहे होंगे 100 कहाँ से आ गया, है ना? तो 100 ये है, यहाँ पर एक निन्यानबे एक सौ, तो ये वाला 100 है। तो टोटल कितने हो गए? दो, तो 302 आएंगे आपके कहाँ से कहाँ तक? एक हजार से ले, एक से लेकर 1000 के बीच में 302 लिखे जाएंगे। क्लियर?
किसी को कोई डाउट है? ट्रिक भी बता देंगे, बिल्कुल ट्रिक भी बता देंगे। समझ में कम आ रहा है, समझ में कम आ रहा है। अच्छा देखो, इसमें समझने का कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि आपको बहुत दिमाग लगाना है। एक बेसिक सी बात थी जो कल हमने बात करी थी। कैसे, अब जरा समझो इसको, मैं कैसे समझाऊं तुम लोगों को। चलो मैं एक बार मैं बता देता हूं कि इसको कैसे आप करोगे। देखो, जब हम बात करते हैं कि एक से लेकर, यहां पर देखो जरा, एक से लेकर अगर हमने दो ढूंढना है तो दो कहां कहां पर आ सकता है। एक तो आता है जीरो टू, फिर ट्वेल्व, फिर आपका आएगा यहां से ट्वेंटी टू, फिर आपका आएगा थर्टी टू, फिर यहां से आएगा फोर्टी टू, और फिर क्या आएगा देखो जरा फिफ्टी टू, और फिर सिक्सटी टू, इसी तरह से सेवेंटी टू, और ये फिर आगे आ जाएगा एट्टी टू, और लास्ट में आ जाएगा आपका नाइन्टी टू। तो एक लाइन में टू इतने आएंगे, क्लियर। इसी तरह से बाईस वाली लाइन जो इक्कीस से शुरू होती है इसमें भी आएंगे। तो यहां से लेकर इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, यहां तक आएंगे कि नहीं आएंगे। और एक दो यहां पर छिपा हुआ है जो कि बीस वाला है। तो जब हम सबको जोड़ेंगे, जितने दो हैं उनको जब कैलकुलेट करेंगे तो इनकी संख्या जो है, ये वाले दो की संख्या आएगी आपकी दस, और इन वाले दो की संख्या आएगी नौ, और एक ये वाला जुड़ जाएगा, यानी इन वाले की नौ आएगी और एक ये वाला जुड़ जाएगा, तो कितने हो जाएंगे आपके, हो जाएंगे बीस। इनको आप कैलकुलेट कर सकते हो खुद भी, यानी दस प्लस दस कितना हो जाएगा, दस प्लस दस, तो ये हो जाएगा आपका बीस। समझ में आया? अब समझ में आ गया होगा आई थिंक सबको, ठीक है, अब सबको समझ में आ गया होगा। जरा अपने दोस्तों को शेयर कर दो भाई, अभी बहुत कम लोग जुटे हैं, जल्दी से सबको शेयर करो, है ना, बहुत मजा आएगा अभी। और अच्छे अच्छे क्वेश्चन हमने रखे हैं, इसका ट्रिक्स भी मैं बता दूंगा। दो सौ से स्टार्ट होगा तो दो सब में रहेगा, तो नौ दो सौ निन्यानबे तक ना। हाँ बिल्कुल बेटा, मैंने जोड़ा है, वही तो निन्यानबे वाला है। ये जो तुम कह रहे हो दो सौ से के बाद वाला, तो निन्यानबे ही दो बनेंगे वो, है ना, बाकी बीस तो रहेंगे ही रहेंगे, बाकी बीस तो रहेंगे रहेंगे, निन्यानबे दो और बढ़ जाएंगे। कौन से वाले? दो सौ एक, दो सौ दो, दो सौ तीन। जो दो सौ तीन में दो पहले स्टार्टिंग में है, सैकड़े वाला दो, वो यहाँ पर रहेगा। समझ में आया? अगर समझ में आया हो तो सेशन को लाइक कर दो जल्दी से, ताकि और अच्छे से हम लोग सेशन को आगे बढ़ा सकें। ठीक है, जल्दी से इसको लाइक कर दो। समझ में आ रहा है सबको? हम्म, चलिए अब हम इसको इसको और थोड़ा शॉर्ट कर देते हैं ताकि आपको ये समझ में आ गया है। अब इसको थोड़ा सा शॉर्ट में करते हैं तो कैसे करेंगे आओ देख लेते हैं जल्दी से। देखो, अगर इस क्वेश्चन को करना होता तो एक से लेकर एक हजार तक, सब में पता है कि एक हजार तक, यानी सौ में जब बीस हैं तो एक हजार में कितने हो जाएंगे, बीस गुणे में दस।
ये तो सबको क्लियर पता है कि इतना होगा ही होगा, यानी 200 तो होंगे ही होंगे पहले, सबसे नंबर एक बात। दूसरी बात कि 200 वाली लाइन में यानी 200 से लेकर 300 के बीच में निन्यानबे दो और बढ़ जाएंगे, तो ये निन्यानबे हमने इसमें जोड़ दिए। और एक जो 200 वाला दो है, यानी 201 से स्टार्ट होगी, तो जो 200 वाला एक एक है उसको भी यहाँ पर हमने ऐड कर दिया, तो टोटल कितने हो गए 300। इस तरह से आप आसानी से कर सकते हो किसी भी क्वेश्चन को। समझ में आया? अब तो समझ में आया। 222 भूल गए गुरुजी, नहीं भैया हम नहीं भूले हैं, तुम तुम अभी समझ लेना इस चीज़ को, है ना। जब 22 हम कैलकुलेट करते हैं तो उसमें दो दो कैलकुलेट ऑलरेडी हो ही चुके होते हैं। समझ में आया? हाँ, तो कितने आ गए? 300 आ गए। तो ये आपका था जो होमवर्क हमने कल दिया था वो क्वेश्चन था। अब आप लोग आगे बढ़ेंगे और अब अगला क्वेश्चन करेंगे। चलो देखो इसको जल्दी जल्दी करते हैं तब ज़्यादा मजा आएगा। बिल्कुल सही है अलका तिवारी, बिल्कुल सही है आपका। और लेट्स टच द स्काई इनका भी बिल्कुल सही है। और अंतरिक्ष सिंह राठौर इनका भी बिल्कुल सही है। नहीं इन्होंने कुछ लिखा ही नहीं, के के डी लिखा, पता नहीं क्या कह रहे हैं, है ना। जी सर क्लियर है। चलो ये वाला बताओ, एक से लेकर 500 तक सभी संख्याओं को लिखा जाए तो कंप्यूटर के कीबोर्ड में तीन को कितनी बार दबाना पड़ेगा? अब यहां पर वही क्वेश्चन है जो अभी हमने बताया है, वही क्वेश्चन है जो अभी हमने बताया है, बस इसमें उसने क्या किया है, अंक यानी तीन में कीबोर्ड लगा दिया है। भाई तीन जब कहीं नंबर तुम लिखोगे तो वहां पर जैसे मान लो वहां पर आपको लिखना है 300, तो आप तीन तो दबाओगे ना, तो पेज कितने हैं, प्राकृतिक संख्याएं हैं, यानी मतलब एक से लेकर 500 तक की संख्याएं हैं, एक से लेकर 500 तक की संख्याएं हैं। तो यहाँ पर पहले से तो, पहले तो ये जान लो कि वन से लेकर 100 तक आपके पास कितने हैं, तो ये होते हैं आपके 20। क्लियर? क्या तीन भी 20 ही होते हैं? हमने कल बताया था कि 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, ये सारी जो संख्याएं हैं इनका जो टोटल होता है वो 20 ही होता है। ठीक है, कहां से कहां तक? एक से लेकर 100 तक। अगर उनकी वाली लाइन यानी जैसे मान लो दो का बात हो रहा है तो 200 से लेकर 300 कहीं पर आ गया तो 99 और जोड़ देना। क्लियर? अगर 300 से लेकर 400 की बात हो रही है तो 300 में अगर 3 कैलकुलेशन करनी है तो यहाँ पर 3 और जुड़ जाएगा, यानी 99 3 और जुड़ जाएंगे इसमें साथ में। ठीक है, चलो देखो इस क्वेश्चन को करते हैं और अच्छे से समझ में आएगा। ये आपने कंप्यूटर की कीबोर्ड दबानी थी। अब ये हम इसको थोड़ा सा और शॉर्ट करते हैं तो 101 से लेकर 200 तक कितना बन जाएगा, जरा देखो 101 से लेकर 200 तक कितना बनेगा, तो ये भी आपके बन जाएंगे 21।
ट्वेंटी प्लस वन, क्योंकि यहाँ पर अच्छा तीन को कैलकुलेट करना है तो ये बीस ही रहेंगे, दो सौ नहीं, यहाँ पर तीन को कैलकुलेट करना है तो बीस ही। अब यहाँ दो सौ एक से लेकर तीन सौ तक कितने रहेंगे, ये भी बीस रहेंगे आपके। तो तीन सौ एक से लेकर चार सौ तक आपके बीस तो रहेंगे रहेंगे, प्लस वन हो जाएगा, एक और बढ़ जाएगा। इसके बाद चार सौ से लेकर पाँच सौ के बीच में भी आपके बीस ही रहेंगे। तो ऐसे कर दो, यानी यहाँ पर कितना हो जाएगा, अच्छा प्लस वन इसमें होगा और इसमें नाइन्टी नाइन और ऐड हो जाएगा, है ना। प्लस वन इसमें होगा क्योंकि ये तीन सौ में तीन आपका इक्कीस वाला हो बन जाएगा, इक्कीस बन जाएंगे, और इस वाले में आपके निन्यानबे और दो जुड़ जाएंगे। जरा इसको मैं सही से लिख दूं मिटा के, ठीक है। तो कितने दो जुड़ जाएंगे यहाँ पर, यहाँ पर निन्यानबे दो और जुड़ जाएंगे। कौन से वाले, तीन सौ एक, तीन सौ दो वाले। तो ये टोटल कितने हो जाएंगे, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस, यानी कितने सौ, और ये सौ कितने हो जाएंगे टोटल बताओ, तो टोटल आ जाएगा आपका टू हंड्रेड, ठीक है। फिर से देखो ये टोटल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हंड्रेड, और ये वाला कितना टोटल हो जाएगा प्लस हंड्रेड, तो टोटल कितना हो जाएगा आपका टू हंड्रेड। क्लियर, समझ में आया क्वेश्चन की नहीं, जल्दी बताओ। समझ में आया क्वेश्चन की नहीं, जल्दी बताओ जरा, एक मिनट। हम्म, चलो देखो अब ये चीज़ समझ में आ गई सबको, ये वाले क्वेश्चन हो जाएंगे। अब I think सबको ये बात समझ में आ रही है कि ये क्वेश्चन हम कर ले जाएंगे। कर ले जाओगे? आगे बढ़ें जरा एक बार जल्दी से कहो कि हाँ सर हो गया, हो जाएगा, आगे बढ़ो। जी सर क्लियर है ना, क्लियर एकदम लिख दो क्लियर सब लोग थंबनेल में जरा उसमें टाइप करो क्लियर हो गया सर, बिल्कुल सर। तो अब ये क्वेश्चन आपसे हो जाएंगे, मुझे पूरी उम्मीद है, पूरा विश्वास है कि आप ये क्वेश्चन कर ले जाओगे। लबासना UPSC, तुम बेटा पहले तो पहले तो तुम गिनतियां सीख के आओ, बार बार कंफ्यूज हो रहे हो। इत, इतना बेसिक बताने के बाद कोई बात नहीं, आप इस इस वीडियो को दोबारा देख लेना, आपका कंफ्यूजन बिल्कुल दूर हो जाएगा। परिहार नहीं समझ आया सर, अच्छा चलो कुछ समझने की बात नहीं है। कल ये ये जो जो लोग नए हैं उनको शायद नहीं समझ में आया होगा, तो वो लोग कल का वीडियो देख लेंगे, और अगर बिल्कुल नहीं समझ में आया है तो बताइएगा, मैं फिर से एक क्लास आपको पेड में दे दूंगा, उसमें आके पढ़ लेना, ठीक है। चलो ये आपका अगला क्वेश्चन है। एक पुस्तक, ये अब आपके जो सी UPSC में पूछे जाते हैं ना, उस टाइप के क्वेश्चन में आगे बढ़ रहा हूं, ताकि ये अगर क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो या इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन दोबारा से रिपीट हो तो वो क्वेश्चन आप कर ले जाओ। इसीलिए मैं कोशिश करूंगा कि हर वो क्वेश्चन आपको टच करा दूं जो कि आपके एग्जाम में आ रहे हैं, ठीक है। तो यहां से देखो, एक पुस्तक के एक से चालीस पृष्ठों को अंकित किया जाए, कुल को तो कुल एक को कितनी बार लिखा जाएगा? वही चीज है जो अभी हमने बताया कि दो कितनी बार आएगा, तीन कितनी बार आएगा, चार कितनी बार आएगा, तो वही वही क्वेश्चन फिर से रिपीट होके आया है। बस यहाँ पर उसने अपनी लैंग्वेज चेंज कर दी है। जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो चाहे लैंग्वेज चेंज करे, चाहे कुछ क्वेश्चन में बदलाव कर दे, आप कर ले जाओगे। ठीक है, तो अब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, अब आपको केवल यहाँ पर क्वेश्चन को करना है, समझना है। ठीक है, कैसे करना, आओ देखो। 140 पृष्ठों को अंकित किया जाए तो एक को कितनी, सबसे पहले एक से लेकर 100 में कितने एक होते हैं ये हमने बताया था कल, तो लिख लो जरा जो लोग नहीं लिखे हैं। तो एक से लेकर 100 तक में जो एक की संख्या है वो होती है 21। कितनी होती है? 21। इसके अलावा बाकी जो 9 होते हैं, 9 तक जितने भी अंक होते हैं, चाहे वो दो हो, चाहे वो दो हो, चाहे तीन हो, चाहे चार हो, चाहे पाँच हो, चाहे छः हो, इन सभी की संख्या इसमें जो एक की संख्या है वो यहाँ से यहाँ तक 21 होती, बाकी की आपकी 20 ही होगी। इनकी 20, इनकी 20, इनकी भी 20 और इनकी भी 20, इनकी भी 20 और इनकी भी, सबकी 20 ही होती है ना। तो जो लोग थोड़ा कंफ्यूजन है वो कल की क्लास देख लेंगे तो उनका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। चलो <clears throat> कमेंट देखना था तो चलो नहीं दिख रहे हैं। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अब देखो 100 से लेकर 100 तक कितने एक होते हैं, तो एक की संख्या होती है, एक की संख्या होती है यहां पर 21। ठीक है, तो एक से लेकर 100 तक 21 हो गए। अब बचा कितना? 40, यानी 101 से लेकर 40 तक, 140 तक। अब जरा समझना इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को जरा समझना कि 100 सब में एक लगा हुआ है तो 40 एक तो पहले ही यहां पर आ गए सैकड़ा वाले, सैकड़े के स्थान पर कितने हैं एक, सैकड़े के स्थान पर कितने एक हैं, तो 40 एक ये वाले होंगे यहां से 101 से लेकर 140 तक। फिर उसके बाद आएंगे दहाई के स्थान पर कितने एक आएंगे, तो दहाई के स्थान पर आप देखोगे कि कौन सी वाली लाइन पे आएंगे, 100, 111 वाली लाइन पे आएंगे। कहां से आएंगे? 111 से लेकर 120 वाली लाइन पर। यहां पर क्या आएंगे आपके दहाई के स्थान पर 111, 112, 113। तो इनकी संख्या कितनी होगी? तो इनकी संख्या हो जाएगी 9, इधर वालों की, नीचे वालों की। और फिर कौन से आएंगे, यानी एक नंबर वो वाले आएंगे जो 121 भी लिखेंगे, एक सौ इकतीस भी लिखेंगे और एक सौ एक सौ इकतीस के बाद तो एक सौ चालीस आ जाएगा, आगे लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, है ना। ये नंबर जो आएंगे उसमें, तो अब जरा इसको समझ लो, ऐसे ही समझ लो यहाँ पर ही, है ना। एक सौ एक से लेकर इधर गिनो जरा, तो एक पहले हम कौन से वाले कैलकुलेट कर रहे हैं, दहाई वाले, क्योंकि सैकड़े वाले तो चालीस आपको दिख गए। अब दहाई वाले देखो, एक, इसके बाद यहाँ से लेकर एक सौ उन्नीस तक कितने हो जाएंगे, तो नौ हो जाएंगे यहाँ पर, तो नौ और एक, एक यहाँ से बढ़ जाएगा एक सौ दस वाला, ठीक है। तो नौ एक दस, यानी यहाँ से दस आ जाएंगे। अब आगे बढ़ो, अब इस वाली लाइन में देखो जरा, अब हम देखते हैं इकाई के स्थान पर, ठीक है, इकाई के स्थान पर कितने बनेंगे, तो एक बनेगा यहाँ पर देखो, एक दो तीन और ये चार, कितने बनेंगे आपके, एक दो तीन और ये चार, तो यहाँ पर चार। अब टोटल कर दो, आंसर आ गया होगा। कितना आंसर आया भाई सब लोगों का? आ, वीरू गुस्सा का है आ रहा है, ठीक है। कौन गुस्सा हो रहा भाई? हाँ, गुस्सा होने की जरूरत नहीं है, पढ़ाई करो, पढ़ाई इसकी ज़रूरत है तुम्हें, गुस्सा होने की ज़रूरत नहीं है, समझे? जो लोग भी गुस्सा हो रहे हैं उन्हें गुस्सा होने की ज़रूरत नहीं है। अब इनको ऐड कर दो, कितने बन जाएंगे, इकाई के स्थान पर, दहाई के स्थान पर कितने हो जाएंगे, देखो जरा कितने लोगों का आंसर आ रहा है, बताओ जरा सही से बताओ। हम्म, ये ऐड कर दो तो चार आ गया, और इनको ऐड करोगे तो चार एक पाँच हो जाएगा, चौवन टोटल। एक मिनट, इसको मैंने काट दिया, वैसे तुम लोग तो काट के मत करना, है ना, मेरी आदत है काट के ऐड करने की। तो यहाँ पर सैकड़े के स्थान पर चालीस, फिर यहाँ पर दहाई के स्थान पर दस और इकाई के स्थान पर चार, तो टोटल कितना हो गया चौवन, और ये आपका आंसर हो गया। तो एक कितनी बार आएगा, तो चौवन बार एक लिखा जाएगा। इसको आप लोग कैलकुलेट कर लेना। ये दस कहाँ से ले आए, फिर बीस कहाँ से ले आए, चालीस प्लस बीस, बीस किस में आ गए भाई, एक जोड़ना था, है ना। पचहत्तर, कितने लोगों को पचहत्तर आ रहा, बहुत ज़्यादा लोगों को पचहत्तर आ रहा है। चौवन प्लस इक्कीस, अच्छा, अरे हाँ ये बी इक्कीस वाला तो ये रह गया, ठीक है, ये इक्कीस वाला भी छूट रहा था, एक मिनट, इक्कीस वाला ऐड कर देते हैं इसमें, प्लस ट्वेंटी वन, तो ये टोटल हो जाएगा पाँच और ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव। बिल्कुल सही। देखो ये जो है, ये जो यानी चौवन जो आए थे वो कहाँ से आए थे, वो आपके आए थे यानी एक से सौ से लेकर आपके इकतीस तक, यहाँ पर एक सौ चालीस तक, सौ से लेकर एक सौ चालीस तक आपके आए थे चौवन, और उसके बाद इक्कीस ये जो एक से लेकर सौ तक बचे थे उनको हमने कैलकुलेट करा तो टोटल आ गया वन यानी सेवेंटी फाइव। बिल्कुल सही है, जिनका सेवेंटी फाइव आंसर आया बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल सही है। क्लियर?
चलो 75 जिनका आंसर आया है वो बिल्कुल सही है। हाँ सर अच्छे से नहीं आ रहा है, अब आ गया अच्छे से 75। अब समझ में आया कहाँ से आया, ये 21 बाकी रह गया था तो इसको मैंने लास्ट में ऐड कर दिया, तो अब आपका 75 आ गया। खुशबू चौहान 75, ठीक है, बिल्कुल सही, सब लोग बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। 75 जिनका आ रहा है वो आपका आंसर बिल्कुल सही है। क्लियर? चलो आगे बढ़ें, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। यहां पर थोड़ा सा चेंज हो रहा है। यहां पर क्या हो रहा है? चेंज हो रहा है। क्या चेंज हो रहा है जरा समझो। अभी तक हमसे अंक दिए जाते थे हमको, अभी तक हमें क्या दिया जाता था? अंक दिए जाते थे। अब हमें दिए, अभी तक हमें क्या दिए जाते थे कि पृष्ठ दिए जाते थे और अंक पूछे जाते थे। अब यहां पर अंक दे दिया है और पृष्ठ पूछ रहा है। अब जरा थोड़ा सा है ना, यहां पर क्या कह रहा है, अंक दे दिया है और अब पृष्ठ पूछ रहा था। अभी तक क्या कर रहा था, अभी तक वो कह रहा था कि पृष्ठ इतने हैं तो कितने अंक होंगे। अब आपको अंक दे दिया है तो पृष्ठ आ गए हैं। इसका आंसर one twenty one, one thirty one नहीं जोड़े सर, अरे जोड़ दिए भाई, सब जुड़ गए उसमें। अब आगे बढ़ो, वो क्वेश्चन हो गया। देखो यहां पर आंसर आना शुरू हो गया है, नीरज का आंसर आ गया है, है ना। देखो मैं बता देता हूं, आप लोग समझो जरा। जब मैं कहता था कि एक से लेकर सौ तक, एक से लेकर निन्यानवे तक, एक से लेकर निन्यानवे तक कितने अंक होते हैं या कितने अंक होंगे, तो आप लोग क्या कहते थे, 189। क्या कहते थे, 189। कैसे आए 189, जरा समझो। एक से लेकर नौ तक आपके बन गए नौ अंक, और नौ से लेकर यानी दस से ले, नौ तो खत्म हो गया, नौ के बाद दस आ गया, दस से लेकर निन्यानवे तक आपके कितने बने। तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले हमें संख्या की जरूरत होती है। संख्या क्या होगी, यानी संख्या अगर मान लो संख्या निकल गई, उसके बाद जब हम अंकों को मल्टीप्लाई कर देंगे, कि जैसे तीन अंक का अंक है, ये तो दो वाले हैं, यानी दो अंकों की ये अंक है, दो अंकों की संख्या है, तो इससे दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, जितनी भी संख्याएं निकलेंगी, तो यहाँ पर संख्याओं की संख्या हो जाएगी कितनी, देखो यहाँ से निन्यानवे यानी 89, और 89 हर उसमें यहाँ से यहाँ तक 89 अंक संख्याएं हैं, तो अंक कितने होंगे, इसका दो गुना होंगे, क्योंकि हर अंक दो, हर संख्या जो है वो दो अंकों की बनी है, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो नौ दून नौ दून अट्ठारह और आठ दून सोलह, एक कितना हो जाएगा। अच्छा इसके लिए रुक जाओ, एक, एक हमने फार्मूला भी बताया था, वो वाला लगाओ जरा, इससे मत करो। ये क्या होता था कि हम लोग कहते थे जब संख्या निकालते हैं, जब संख्या निकालते हैं तो हम क्या करते हैं, अंतिम वाले को, अंतिम वाले को प्रथम वाले से, क्योंकि कुछ लोग कल नहीं आए थे तो उनको कंफ्यूज हो रहा होगा, अंतिम वाले को प्रथम वाले से माइनस कर देते हैं और फिर इसमें एक जोड़ देते हैं। अब जरा देखो कैसे, अंतिम यहाँ पर अंक संख्या कौन सी है, तो यहाँ पर निन्यानवे है, और प्रथम संख्या कौन है, तो यहाँ पर है दस। जब हमने निन्यानवे में दस माइनस किया तो कितना आया, एट्टी नाइन। कितना आया, एट्टी नाइन। और एट्टी नाइन में जब हमने वन ऐड किया तो कितना हो गया ये, नब्बे। यानी यहाँ से यहाँ तक दस से लेकर निन्यानवे तक कितनी संख्याएं हैं, तो नब्बे हैं। तो अंक कितने बनेंगे, नब्बे गुणा में दो। क्लियर? ये कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी अंक यहाँ से बन जाएंगे। देखो समझ में आया, यहाँ से एक सौ अस्सी अंक आपके बन जाएंगे। तो टोटल अंकों की संख्या कितनी हो गई, निन्यानवे प्लस एक सौ अस्सी यानी वन एट्टी नाइन। कितनी हो गई, वन एट्टी नाइन। कुल अंक कितने हो गए आपके, कुल अंक कितने हो गए, तो कुल अंक आपके हो गए वन एट्टी नाइन। ठीक है, कहाँ से आए, नाइन ये वाले और एक सौ अस्सी ये वाले, दोनों को हमने जोड़ दिया तो वन एट्टी नाइन। तो अब पृष्ठों की संख्या कितनी बनी, पृष्ठों की संख्या आपकी बन गई नाइन्टी नाइन। अब इसको निकालेंगे कैसे वो जरा समझ लो। ये तो हमने पिछली वाली बात बता दी, अब हम लोग आगे की बात करते हैं। देखो हम लोग आगे की बात करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगी चीज़ें। <clears throat> देखो यहाँ से हमारे पास 189 मिल गया, तो हम 189 कहाँ से जान सकते हैं, कैसे जानेंगे कि 189 में अगर हमारे पास ये नहीं दिया गया होता तो अगर हमें पता नहीं होता तब कैसे करते। देखो 189 अंकों की संख्या है, हमें पता है कि जो 189 है वो कहाँ तक के लिए ऐड किया जाता है, कहीं तक के लिए भी हो सकता है। तो हम पहले 100 के लिए देखेंगे, है ना। 100 के लिए कितने अंक आए थे हमारे पास, 189 प्लस थ्री वन नाइन्टी टू। इसका मतलब ये 100 से छोटा है, तो कितना आएगा हम देखते हैं। अगर हम एक से यहाँ पर 9 घटा दें, यानी 9 अंक इसमें से कम कर दें, 9 अंक अगर हम इससे कम कर दें तो सारे अंक डबल डिजिट वाले हो जाएंगे। देखो कितने, तो 180 हो जाएंगे सारे अंक, है ना। 180 अंक बचेंगे जो कि डबल डिजिट वाले हैं, यानी इसमें प्रत्येक अंक, प्रत्येक संख्या में दो अंक दिए गए हैं, प्रत्येक संख्या में दो अंक दिए गए हैं। तो यहाँ से हम दो से इसको दे देंगे भाग, तो ये टोटल कितने बन जाएंगे, कितनी संख्याएं बन जाएंगी, तो ये बन जाएंगी नब्बे। और ये जो संख्याएं हैं वही आपके पृष्ठ हैं, जितनी आपकी संख्याएं हैं वही आपके पृष्ठ। तो एक से लेकर दस तक यानी नौ, और ये नब्बे जोड़ दो दोनों को, यानी नब्बे प्लस नौ बराबर निन्यानबे। ये क्या है आपके पृष्ठों की संख्या है। क्या चीज़ है ये, पृष्ठों की संख्या। अब जरा फिर से समझना, हो सकता है आगे वाले क्वेश्चन पे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलो आगे बढ़े। हम्म पृष्ठ संख्या पूछा है फिर 99 कैसे? देखो पृष्ठ संख्या पूछा है ना, और यहाँ पर अंकों की बात हो रही है, तो जो 99 है, अगर 99 को तुम कैलकुलेट करोगे तो कितने अंक आएंगे वहां पर, देखो जरा वहां पर। अभी अगला जब क्वेश्चन करोगे तो और अच्छे से समझ में आएगा, अगले वाले में और अच्छे से बताते हैं, ठीक है। इसको देखो जरा, ये देखो, यानी लिखा है एक पुस्तक के पृष्ठों पर दो सौ नवासी अंकों को अंकित किया गया, तो पृष्ठों की संख्या कितनी होगी, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। अब जरा इसको आप लोग मेरे साथ करिए तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। एक से लेकर आपके पास नौ तक कितने अंक बनते हैं, नौ, ए यानी दस से लेकर आपके पास निन्यानबे तक कितने अंक बनते हैं, एक एक सौ अस्सी, ठीक है। इसके बाद सौ से लेकर आपके नौ सौ निन्यानबे तक कितने अंक बनते हैं, ठीक है, सौ के बाद कितने अंक बनेंगे, तो पहले हम इनको घटा दें, ठीक है। तो हमारे पास अट्ठाईस सौ नवासी से जब हमने नौ यानी आपका कितना घटा दिया, एक सौ नवासी घटा दिया, तो आपका बच गया सत्ताईस सौ। अब यहां से देखो यही मिसिंग हो रहा था, यही चीज मिसिंग हो रही थी, अब समझ में आ गया। यहां से हमें वो अंक मिलेंगे जो कि तीन डिजिट वाले होंगे, ठीक है। यहां से वो अंक मिलेंगे जो कि तीन डिजिट वाले होंगे, और तीन डिजिट वाले अंक कितने होंगे, जब टोटल अंकों को हम तीन से डिवाइड कर देंगे तो हमारी तीन डिजिट वाली संख्या पता चल जाएगी। तो यहाँ से जब हम ऐड माइन इसको डिवाइड करते हैं तो सत्ताईस सौ से यानी नौ सौ अंक यानी नौ सौ संख्याएं यहाँ पर बनेंगी। अब नौ सौ संख्याएं यहाँ पर बनेंगी तो टोटल कितना हो जाएगा, टोटल संख्याएं कितनी हो जाएंगी, तो टोटल संख्याएं हो जाएंगी नौ सौ प्लस आपका यहाँ से यहाँ तक कितना आया था, ठीक है, यहाँ से निन्यानबे, ठीक है, नौ सौ निन्यानबे, कितनी संख्याएं बन जाएंगी यहाँ से यहाँ तक, एक से लेकर नौ तक और प्लस में आपका नाइन, तो जो टोटल आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। कितनी हो जाएंगी, निन्यानबे, ठीक है। देखो एक से लेकर यहाँ से ये यानी एक से लेकर निन्यानबे तक आपके पास कितने अंक बन रहे थे, वन एट्टी नाइन, तो यहाँ पर टोटल संख्याएं बन जाएंगी आपकी नौ सौ निन्यानबे। अब यहाँ पर समझ लो फिर, अब कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्या दिक्कत हुई थी वो मुझे समझ में आ गया, हम लोगों ने क्या गलती करी है वो समझ में आ गया था। अब देखो यहाँ से हमने ये निकाल लिया, फिर से एक बार देख लो, ओके, हाँ बहुत सही है। एक नौ सौ निन्यानबे अंक यानी नौ सौ निन्यानबे पृष्ठों की संख्या होगी, दस सौ नहीं नौ सौ निन्यानबे पृष्ठों की संख्या होगी। मैं क्या कर रहा था, इसको भी दोबारा जोड़ दे रहा था जो कि नहीं जुड़ेगा। क्यों नहीं जुड़ेगा, क्योंकि वन एट्टी नाइन के साथ में आपका नौ पहले ही इसके साथ जा चुका है, इसलिए इसको हम नहीं जोड़ेंगे। ये वाला नौ जो है वो इसके साथ नहीं जुड़ेगा क्योंकि इसको हमने यहाँ पर पहले ही ऐड करके वन एट्टी नाइन के साथ माइनस कर दिया था, इसीलिए वो तीन अंक आपके बढ़ जा रहे थे। क्लियर? चलो भाई अब सही है, अब कोई डाउट नहीं है ना। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया और कैसे हो गया वो समझ नहीं आ रहा है।
अब देखो, अब ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है कब, 2021 में। ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है 2021 में, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है 2021 में। फिर से वैसे ही करेंगे, एक से लेकर 100 तक करेंगे, ना कि निन्यानबे तक। तो एक से लेकर निन्या, चलो निन्यानबे तक भी कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। एक से लेकर पहले करेंगे डबल डिजिट वाले नंबर, एक से लेकर निन्यानबे तक। क्वेश्चन क्या कह रहा है समझ लो, पहले पढ़ लो। बताओ भाई, गुरुदेव को फर्स्ट वाली क्लास लाइव लेकर आ रहा है, आ रही हूं अब। ओके, एक प्रिंटर से एक किताब को पृष्ठों पर एक से लेकर तीन हजार नवासी अंकों का प्रयोग किया गया है, किया जाता है, तो किताब पर पृष्ठों की संख्या कितनी होगी, ये आपका क्वेश्चन है। देखो, एक प्रिंटर से एक किताब के पृष्ठों पर एक से लेकर तीन सौ नवासी अंकों का प्रयोग किया जाता है, कोई दिक्कत नहीं, तो किया जाएगा, बिल्कुल किया जाएगा। तो यहां पर देखो, अब अगर हमारे पास अंकों की बात करी जाए तो एक से लेकर निन्यानबे तक कितने अंक अभी हम लोगों ने निकाले थे, वन एट्टी नाइन, दो, जो कि दो अंकों वाली संख्याओं के थे, दो अंकों वाली संख्याओं के थे। अब इसको जरा क्लियर अच्छे से कर ले, नहीं तो तुम लोग कहोगे कि सर ने हमें गड़बड़ा दिया, ठीक है। दो अंकों वाली संख्याओं के थे। अब सौ से लेकर कहां तक जाना है, नौ सौ निन्यानबे तक। ये कितने बनेंगे, तो ये आपके बनेंगे तीन अंकों वाली संख्याएं, तीन अंकों वाली संख्याओं के अंक, ठीक है, तीन अंकों वाली संख्याओं के अंक यहां से यहां तक मिलेंगे। क्या कितने मिले थे अभी हम लोगों ने जब कल कैलकुलेट किया था, तो ये मिले थे आपके सत्ताईस सौ, पीछे ही कैलकुलेट किया था। अब देखो, अगर इन दोनों को हम जोड़ के इससे माइनस कर दें, ठीक है, क्योंकि इसके बाद चार अंकों वाली संख्याएं शुरू हो जाएंगी, तो जितने बचेंगे उनको हम चार से डिवाइड कर देंगे। तो हम अगर दो अंकों और तीन अंकों वाली संख्या को ऐड कर लें पहले, तो ये कितना हो जाएगा, अट्ठाईस सौ नवासी। कितना हो जाएगा, अट्ठाईस सौ नवासी। और जब इससे हम तीन हजार नवासी को माइनस कर देंगे, तीन हजार नवासी को माइनस कर देंगे, तो कौन से अंक मिल जाएंगे आपको, चार अंकों वाली संख्याएं कितनी बची हैं वो मिल जाएंगे। तो जरा कैलकुलेट करो कितना आएगा, नौ से नौ गया जीरो, आठ से आठ गया जीरो, और यहाँ से यहाँ से दस से आठ गया दो, और दो से दो गया जीरो। तो जो आपकी कितने अंक बचे अब तीन अंकों के लिए, यानी तीन अंकों वाली संख्याओं के लिए अब कितने अंक बचे, तो कितने अंक बचे आपके दो सौ अंक, ठीक है, दो सौ अंक यहाँ बचे, जो कि कितने की, चार डिजिट वाले के लिए है। तो ये कितने अंक बन जाएंगे, चार से डिवाइड कर दो तो चार पंचे बीस, यानी ये आपके अंक बन जाएंगे पचास। ये यहाँ से कितनी संख्याएं बन जाएंगी, पचास, यानी पचास संख्याएं इसके आगे और जाएंगी, ठीक है। ये चीज समझ में आ रही है?
हाँ, दस सौ उनचास और बारह सौ, कुछ बहुत सारे लोगों के आंसर अलग अलग आ रहे हैं। तो दस सौ उनचास, बारह सौ, और किसी का कोई आंसर है जल्दी बताओ, फिर हम आंसर कर दें, क्योंकि अब एकदम क्वेश्चन खत्म हो गया है, बस जरा सा बचा है, आप देख लो चाहे तो, है ना। अब ये क्वेश्चन आप लोग कर सकते हो बिल्कुल आसानी से, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, है ना। ये भी, भी आएगी। चलो बताऊं मैं, तो देखो यहां तक नौ सौ निन्यानवे तक हमने कैलकुलेट कर लिया, यानी नौ सौ निन्यानवे पेज तो पहले से ही हैं, इसको अब कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमने इनसे माइनस किया था तभी ये सत्ताईस सत्ताईस सौ आया था, ठीक है। तो निन्यानवे सौ निन्यानवे अंक, नौ सौ निन्यानवे अंक तो होंगे ही होंगे, प्लस पचास अंक जो चार अंकों वाले हैं उनको हम ऐड कर देते हैं, ठीक है, वो माइनस कर देते हैं, माइनस कर देते हैं तो आपका आंसर आ जाएगा। देखो नौ से नौ आ जाएगा, यहाँ पर फोर आ जाएगा, और यहाँ ऐड करना भाई पचास इससे ऐड करना कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा, नौ पाँच चौदह हो जाएगा, नौ एक दस, तो दस सौ उनचास जिसका आंसर आया है वो बिल्कुल सही है, ठीक है। दस सौ उनचास जिनका भी आंसर आया है वो बिल्कुल सही है। आवाज़ आ रही है सबको? एक मिनट में जरा चेक कर लूँ आवाज़ आ रही है कि नहीं। करना भाई, नौ आ जाएगा, नौ पाँच चौदह हो जाएगा, नौ एक दस सौ उनचास आंसर आया है, ठीक है। दस सौ उनचास जिसका भी आंसर आया है वो यहाँ से बिल्कुल सही है। क्लियर? हाँ, एक बार और वीडियो देखना होगा सर तब समझ में आएगा। कोई बात नहीं, मैं इसको एक बार फिर से आपको ब्रीफ करा देता हूँ। एक से लेकर निन्यानवे तक आपने कैलकुलेट किया, दो अंकों की संख्याएं कितनी हैं? हाँ, वन एट्टी नाइन तक दो अंकों की संख्याओं का, अंकों की संख्याओं का सम कितना, यानी कितने अंक यहाँ तक बनते हैं दो अंकों के, तो एक सौ निन्यानवे, वो एक सौ नवासी। इसके बाद चाहे एक से अगर हम इससे एक सौ नवासी माइनस कर दें तो यहाँ पर आपका बच जाएगा कौन से, तीन डिजिट वाले नंबर। तो तीन, तीन, तीन डिजिट वाले नंबर कितने बन गए यहाँ से, जब हम इनसे माइनस करते हैं थ्री, है ना, तो नौ सौ बन जाएंगे। कितने बन जाएंगे, नौ सौ बन जाएंगे। चाहे ऐसे कर लो और चाहे डायरेक्ट देख लो तो यहाँ तक कितने हो जाएंगे, यानी इससे अगर हम डायरेक्ट भी माइनस कर दें इसको तब भी आंसर वही आएगा जो अभी आया है, ठीक है। तो यहाँ से हमने इससे माइनस किया सत्ताईस सौ आया, वन एट्टी नाइन माइनस किया सत्ताईस सौ आया, तो ये डबल डिजिट वाले थे। जब हमने इससे थर्ड डिजिट वाले नंबरों को माइनस किया दोनों को सम करके, यानी इसको और इसको ऐड करके, तो यहाँ पर कितने बन गए, दो सौ अंक बचे जो कि चार डिजिट के लिए अलॉट थे। चार डिजिट के लिए मतलब जो चार अंकों की संख्याएं थी, जैसे एक हज़ार, एक हज़ार एक, एक हज़ार दो, एक हज़ार तीन, एक हज़ार चार, इस तरह के जितने भी अंक थे उनके लिए कौन सी अंक संख्याएं निर्धारित थी, ये वाली थी, ठीक है। तो इसको हमने यहाँ से हटा दिया। अब आगे बढ़ो, फिर क्या किया कि 999 तक तो हमें पता चल गया था कि 999 तक तो इसमें अंक हैं ही, 50 अंक और ऐड कर दिए तो कितना हो गया, दस सौ उनचास अंक यहाँ पर टोटल हो गए। तो आगे बढ़ते हैं। अब जरा बताओ कि मैथ को देखकर कैसा फील हो रहा है, जल्दी बताओ, है ना। ये तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से क्लास पढ़ी, मज़ा आया। अब बताओ इसमें कि आप कैसा महसूस कर रहे हो। अब क्लियर हुआ सबको? क्लास को ऑफलाइन लोगों के तो मज़ा मज़ा आएगा। लाजवाब मस्त क्लास सर, दस सौ आठ में पचास ऐड करना होगा, बिल्कुल। तो दस सौ आठ में नहीं बेटा, समझो फिर से एक बार, मैं इसको यार ये चीज़ मैं फिर से एक बार समझा देता हूँ। देखो जब तुम यहाँ से यहाँ तक यानी एक से लेकर निन्यानबे तक कैलकुलेट कर चुके हो कि कितने अंक हैं, यानी एक से या सत्ताईस सौ आया। अगर हम इसको ऐसे कर देते, जरा देखो फिर से समझ लो, अगर हम इसको 390 यानी 290 इस वाले नंबर को कहाँ गया, इन दोनों के सम को अगर हम इससे माइनस कर देते, ये देखो 289 यहाँ से है, ये दोनों का सम है, इसका और इसका योग है, तभी उसको माइनस किया है, तब ये आपका एक पचास आया, ठीक है। चलो अब आप लोग बताओ कि जरा मूड कैसा है, वरीड हो? आपके छत्र छाया में रहूंगा तो मैथ में अमीर हो जाऊंगा, ठीक है। मज़ा आ गया क्लास देखकर, ओके चलो मस्त क्लास, प्रणाम सर, वेरी नाइस। अब हम लोग आगे के टॉपिक जो हैं वो डिस्कस करेंगे कि आगे का टॉपिक क्या है। देखो जरा, आगे हम लोग बात करेंगे संख्याओं के बारे में। अभी तक तो हम लोग संख्याओं से, अंकों से, अंकों के बारे में बात कर रहे थे। अब हम लोग संख्याओं के बारे में बात करेंगे, यानी संख्या के बारे में बात करेंगे यहां से। क्लियर? खराब है, चलो अच्छा है, चलो thank you, awesome class, very good very good very good. Hmm sir revision से हो जाएगा, कोई बात नहीं, राम राम सर। चलो अब हम लोग बात करते हैं संख्याओं के बारे में। तो आपके पास संख्याएं कितनी हैं? खुश आ गए, बस पूरा करा दीजिएगा, ओके थैंक यू, मज़ा आ गया। सुदामा दी इंग्लिश में नहीं है, ठीक है, इंग्लिश की क्लास नहीं बेटा, हिंदी चैनल है तो हिंदी के ही बारे में बात होगी। चलो देखो यहाँ पर प्राकृतिक संख्याएं और हम लोग बातें करेंगे पूर्ण संख्याएं और सम संख्याएं। संख्याओं के बारे में जान लेते हैं ताकि आपको मज़ा आ जाए, ठीक है। और मुझे लगता है अब हमारा टाइम भी यहाँ से ख़त्म ही हो रहा है, है ना। तो आज हम लोग इसको जान लेते हैं क्योंकि ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। आप लोग इसके नोट्स भी बना सकते हो अच्छे से और चाहो तो इसको देख भी सकते हो, है ना। चलिए प्राकृतिक संख्याएं जिन्हें गिना जा सकता है, ठीक है, प्राकृतिक संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जिन्हें गिना जा सकता है। अब जरा बताओ, एकदम जीरो से पढ़ा रहे हैं, हाँ जीरो से नहीं पढ़ा रहे हैं, जो आपके मतलब का है उतना ही पढ़ा रहे हैं, हाँ बिल्कुल जीरो से पढ़ा रहे हैं। थैंक यू सर, जो सर गुड, CSAT कंप्लीट होगा, बिल्कुल होगा, बहुत बढ़िया क्लास है सर। सर क्लास कितने बजे होती है डेली? क्लास तीन बजे होती है आपकी, थ्री पी एम पे, है ना, क्लास तीन बजे होती है थ्री पी एम पे। आ, सर एग्ज़ाम तक कर दीजिएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। हम्म चार बजे तक चलती है, तीन से चार, ठीक है। चलो अब जरा इसको देख लेते हैं, क्योंकि ये हमारे टॉपिक्स हैं और इनको हम जान लेते हैं। प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं? प्राकृतिक संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जो कि आप जिनसे कोई वस्तु गिन सकते हो। जैसे जीरो से आप कोई वस्तु नहीं गिन सकते हो, लेकिन एक प्राकृतिक संख्या से यानी एक चीज़ गिन सकते हो, दो गिन सकते हो, तीन गिन सकते हो, चार गिन सकते हो, पाँच गिन सकते हो। ये सारी संख्याएं कौन सी वाली होती हैं? प्राकृतिक संख्याएं होती हैं। अब जो प्राकृतिक संख्याएं होती हैं उनको तुम कैसे जानोगे यह प्राकृतिक संख्या? जब तुम रास्ते पे जा रहे हो और किसी से तुम पूछ लो कि जरा गिनती सुनाओ, वो हमेशा वन से ही सुनाएगा, किसी से भी, एक्स वाई जेड किसी से भी। अतुल की इस क्लास सर की क्लास है, चलो ठीक है, अब आप लोग सर की क्लास लो क्योंकि अब टाइम भी हो गया है, है ना, और स्टूडियो भी खाली करना है। तो अब ये आप लोग इनको थोड़ा सा जान लो कि प्राकृतिक संख्याएं, सम संख्याएं, और इसके बाद इसके बारे में अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे, है ना, और अच्छे से बेहतर तरीके से बात करेंगे, है ना। और यहाँ पर कुछ गर्मी ज़्यादा है तो इसलिए, है ना, तो गर्मी की वजह से नहीं। प्राकृतिक संख्या, सम संख्या, इनके बारे में हम लोग अगली क्लास में बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और जुड़े रहिए StudyIQ IAS Hindi channel के साथ। Thank you sir, thank you class, और आप लोगों का बहुत बहुत आभार। हम्म थैंक यू। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।